तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel HP tuition classes में। तो बच्चों, CBSE की तरफ से एक न्यू सर्कुलर इश्यू हुआ है, यानी कि central board of secondary education की तरफ से, जो कि twenty five two thousand twenty two date का, यानी आज का है, ठीक है ना, लेटेस्ट है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट में लिखा हुआ है बच्चों, assessment and evaluation practices of the board for the session 2022-23। जो new session स्टार्ट हुआ है 2022-23 का, जो नया सत्र स्टार्ट हुआ है, उसमें आपका जो पेपर होगा, एग्ज़ाम होगा, उसका पैटर्न किस प्रकार से रहेगा, इसी विषय में डिस्कस किया गया है। तो देख लेते हैं फटाफट। यहाँ पर लिखा हुआ है बच्चों, the changes for classes ninth to twelfth 2022-23। अगर हम सेशन 2021-22 की बात करें, जो कि एग्ज़ाम आपने दे दिया है, तो यहाँ पर देखो टर्म वन का दिए थे 40 मार्क्स का, टर्म टू का दिए थे 40 मार्क्स का, ठीक है ना। Term one 40, term two 40, 20 internal 80 का हुआ था। अगर हम new session की बात करें 2022-23 की, तो यहाँ पर लिखा है मॉडिफाइड एनुअल स्कीम, ठीक है ना। तो आपका फाइनली 80 मार्क्स का पेपर होगा, ठीक है ना, ध्यान रखना। 80 नंबर का पेपर होगा, पूरी बुक से क्वेश्चन आएगा। इसमें लिखा हुआ है, अगर कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन की बात करें तो 40% होगा उसमें से। अगर हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की बात करें 20% होगा। अगर रिमेनिंग शॉर्ट टाइप क्वेश्चन की बात करें तो 40% होगा, इस हिसाब से होगा। और 20 नंबर का आपका इंटरनल होगा, ध्यान रखना, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। तो इतने परसेंट के हिसाब से क्वेश्चन होंगे 80 नंबर के पेपर में, 80 नंबर के और 20 नंबर का आपका इंटरनल, ठीक है। आगे देखो, यहाँ पर class ninth sorry class eleventh and twelfth के लिए है, तो लिखा है 2021-22 सेम 20 इंटरनल था, टर्म वन टर्म टू, ठीक है, ये आपने दिया है। new session की बात करें तो लिखा है 2022-23 मॉडिफाइड किया गया एनुअल स्कीम, सेम वही 80 नंबर का आपका एग्जाम होगा। किस हिसाब से, आगे देखो, यहाँ पर लिखा कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन 30% होंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव 20%, रिमेनिंग में शॉर्ट टाइप और लॉन्ग टाइप 50%, इस हिसाब से क्वेश्चन किए जाएंगे। और नीचे लिखा असेसमेंट में नो चेंज, तो मतलब इंटरनल असेसमेंट में कोई चेंजिंग नहीं, जिस हिसाब से आपको इंटरनल स्कूल का नंबर मिलता है, प्रोजेक्ट असेसमेंट, यूटी टेस्ट वगैरह वगैरह, अटेंडेंस सब वही है सेम, उसमें कोई चेंजिंग नहीं है। बाकी जो क्वेश्चन पेपर बनेगा 80% का, उस हिसाब से यहाँ पर दिया गया कितने परसेंट के हिसाब से कैसे क्वेश्चन वहाँ पर लिखे जाएंगे, ठीक है। तो यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। आई होप सारी बातें समझ में आ गई होंगी। फिर भी कहीं पर डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। अच्छे से new session की तैयारी करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.